तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी इंटरेस्टिंग रहने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड गिव अवे के बारे में मैं आप लोगों को रिमाइंड कर देता हूँ, वो संडे को गेम एक्स हाईलाइट्स पे होने वाला है एंड मैं वो लाइव स्ट्रीम पे करने वाला हूँ, तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। सबसे पहले जो न्यूक्लिया है उन्होंने बताया जो हाइड्रा है वो क्वालिफाई नहीं हो पाई राउंड वन के लिए एंड इसका रीज़न बताते हुए उन्होंने स्टोरी पर क्या बताया वो आप लोग देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो वाइपर है उन्होंने वार्निंग दी थी हाईलाइट चैनल को, उन्होंने बोला था कि अगर मेरा पीओवी यूज़ करना है तो आपको टेन फिफ्टीन डेज़ का ब्रेक लेना होगा। एंड इसके बाद मैं आप लोगों को एक स्कैम के बारे में बताने वाला हूँ जो bgis के अंदर हुआ था। तो सबसे पहले ग्रुप फाइव राउंड वन की ओवरऑल स्टैंडिंग आप लोग देख सकते हैं एंड आप लोगों ने भी देखा होगा जो एट नाइन एंड टेन पे है उन सब के जो टोटल पॉइंट्स हैं वो सेम है। एंड जो रूल बुक है उसके अंदर ये चीज़ लिखी हुई है कि सबसे पहले हम विनर विनर चिकन डिनर देखने वाले हैं जो कि सबके जीरो हैं। एंड इसके बाद प्लेसमेंट पॉइंट देखने वाले हैं, तो आप लोगों को दिख रहा होगा जो टीम जो है वो टेंथ नंबर पर है, उनके जो प्लेसमेंट पॉइंट है वो सबसे ज़्यादा एंड उसके बाद भी वो टेंथ नंबर पर है। एंड इसी स्कैम की वजह से जो अननोन राइवल्स टीम है वो क्वालिफाई नहीं हो पाई एंड जो अननोन राइवल्स है उनकी पोजीशन जो थी वो एट्थ होनी चाहिए थी एंड उनको क्वालिफाई करना चाहिए था, बट ऐसा नहीं हुआ। एंड इसके बाद जो SID भाई हैं उन्होंने एक स्टोरी लगाई थी जिसमें उन्होंने बताया था फोर मंथ्स हो गए हैं एंड इसके बाद भी कुछ लोग जो हैं वो अपने क्रिएटर्स को इनकम नहीं दे रहे हैं एंड उन्होंने बताया था कि एक दो दिन में वो इससे रिलेटेड जो बातें हैं वो करने वाले हैं। एंड इसके बाद मैं आप लोगों को एक मैटर के बारे में बताने वाला हूँ जो कि अभी रिसेंट में हुआ था crucifer के साथ। तो बहुत लोगों को लग रहा था कि उनकी हेल्थ जो है वो ख़राब है, उन्होंने ये चीज़ खुद स्टोरी पर लगा के क्लियर कर दिया कि वो एकदम सही है एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। तो बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन जो था वो ये हो गया था एंड ये चीज़ उन्होंने स्टोरी पर लगा के क्लियर कर दिया था। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है पैराबॉय को लेके। जो अयोगी गेमर है उन्होंने फेक पैराबॉय को एक्सपोज किया था एंड उन्होंने बताया था कि एक चैनल है यूट्यूब पे जिसका नाम है नोवा पैराबॉय एंड उन्होंने डिस्क्रिप्शन में भी यार मेंशन नहीं कर रखा कि वो एक फेक चैनल है या फिर वो एक फ़ैन चैनल है। एंड इसका रीज़न उन्होंने भी यही बताया था कि जो चाइनीज़ प्लेयर्स हैं वो यूट्यूब यूज़ नहीं करते क्योंकि वहाँ पर वो बैन है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ जो भी ये चैनल है वो एकदम फेक है। एंड इसके बाद मैंने कल आप लोगों को एक मैटर के बारे में बताया था जो एक टीम थी जो कि bgis में हमारे को हैकिंग करती हुई दिखाई दी थी, उनकी क्लिप जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी। एंड इसी के ऊपर जो extraordinary है जब उनकी बात हुई थी हेल गॉड से तो उन्होंने बताया था कि जो भी क्लिप वो वायरल हो रही है वो पुरानी क्लिप है। एंड इसके बाद उन्होंने अपने पीओवीज भी डाल दिए एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। एंड जो स्नैक्स है उन्होंने भी इस चीज़ पर रिएक्ट करा था, उन्होंने इस पर क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
ओपिनियन ऑन हेलगॉड स्क्वाड देखा ब्रो, वो लोग हैक कर रहे हैं, क्लिप्स देखा हूँ मैं।
Kill!
देखते क्या अभी तक एक्शन नहीं लिया क्या, मतलब bgis वालों ने उनको बैन दिया कि नहीं दिया?
Killing spree for the blue team!
मतलब क्या सीन, कुछ कोई
The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable!
पे स्टेटमेंट दिए कि नहीं दिए लोग?
एंड इसके बाद जो रेगल टॉस है उन्होंने अपनी लाइव स्ट्रीम पे न्यूयॉर्क ज्वाइन करने के बारे में बात करी थी, साथ में उन्होंने मॉर्टल के बारे में भी बात करी थी, तो उनकी वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
Any new any new org for esports और स्टिल विद soul?
लगाने वाला बोली तो बोलो।
वे भाई मेरे को न्यूयॉर्क में जाना होता ब्रो तो शायद मैं बहुत पहले चला जाता, नहीं जाना।
या अब आगे मन करेगा तो देखेंगे, अभी तक तो मेरा कोई कुछ प्लान ही नहीं है। और सॉरी रेगा भाई, मोटल आपका बड़ा भाई है, वो जो कहता है वो सुन लेना चाहिए। कब? हाँ सब सुनता हूँ भाई मैं। भाई मैंने आपके आउटफिट।
एंड इसके बाद जो 8bit new player नाम से एक प्लेयर जो है वो खेलते हुए दिखाई दिए थे, मैंने आप लोगों को बताया था। जो क्लाउड है उन्होंने एक वीडियो जो है वो डाली थी अपने इंस्टाग्राम पे, जिसने क्लियर कर दिया था कि जो 8bit new player है वो क्लाउड है एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। तो गाइज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक और टीम के बारे में जिन पे बहुत ज़्यादा कुछ एलिगेशंस यार पिछले कुछ दिनों से लग रही हैं कि वो लोग हैक वगैरह यूज़ कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों को ग्लिच के बारे में बताने वाला हूँ। जो ग्लिच ऑर्ग है वो रिसेंट में अभी जो ई स्पोर्ट्स वाला का टूर्नामेंट था वो भी खेले थे एंड उनकी जो मूवमेंट वगैरह है एंड वो हमेशा हमारे को जोन में देखने को मिल रहे थे। इसी चीज़ पर जो सिड भाई हैं उन्होंने भी पहले रिएक्ट करा था, तो पहले आप लोग उनकी वो वाली क्लिप देख सकते हैं।
अरे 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 बुरा लगा बे।
स्लोली एंड स्टेडली अब जोन भी यहाँ पे श्रिंक हो चुका है। हैदराबाद हाइड्रा अब लंबा सफर उनको भी तय करना पड़ेगा।
ग्लिच तो देखो ना, ग्लिच हर बार जोन में रहता है। क्या सीन है भाई ग्लिच का?
soul ने स्मार्टनेस दिखाई, जैसे जोन शिफ्ट हुआ पहले ही यहाँ पे निकल गया और एक अच्छी पोजीशन मेरे ख्याल से लेते नजर आएंगे।
हर बार ग्लिच जोन में रहता है।
अब जोन के अंदर जो टेरेन है, आप वेस्टर्न साइड।
एंड यही सब जो है वो टूर्नामेंट की चैट में भी चल रहा था एंड हर प्लेयर्स की चैट में यही चीज़ चल रही थी। एंड इसके बाद जो रॉक्स भाई हैं उन्होंने भी इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट करते हुए क्या बोला था पहले आप लोग वो भी देख सकते।
ग्लिच रिबॉर्न टीम हैकर्स हैं ब्रो, उन्हें बैन करो। हाँ एक क्लिप आया हुआ है मेरे पास। They are using ESP I guess. मतलब उनका बंदा कहीं बैठा होता है, कहीं भी बता सकते हैं। फाइट अप्रोच टू अप्रोच क्या लिख रहा हूँ।
एंड इसके बाद एक जो क्लिप है वो बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही थी एंड वो वाली क्लिप भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, तो पहले आप लोग वो वाली क्लिप भी देख सकते हैं।
गिरा देगा। और शेल्टर के आगे जो स्पॉट हाउस रहता है ना राइट में, मतलब हमारे सामने वहाँ बंदे हैं। मेरा मार्कर खाली है।
वो तो पहले कॉल करेगा।
एंड आप लोगों ने ये वाली क्लिप देख ली होगी एंड आप लोगों को भी पता लग ही गया होगा यार ये शायद कोई नॉर्मल क्लिप नहीं है। एंड इसके बाद मैं अब आप लोगों को आगे की स्टोरी बताता हूँ। जो ग्लिच ऑर्ग है उनके हमारे को दो लाइन अब bgis में खेलते हुए दिखाई दिए थे एंड उनके जो प्लेयर्स हैं उनके जो इन गेम क्वालिफायर्स के रिजल्ट हैं वो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे। एंड अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो यार एक जो प्लेयर है जिनका नाम है ग्लिच अक्की, उनके बहुत ज़्यादा किल्स हमारे को इसमें देखने को मिले थे। सभी मैचेस में हमारे को उनके सबसे हाईएस्ट किल देखने को मिले थे एंड वो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा। एंड मे बी जो इन गेम क्वालिफायर्स है उसके जो रिजल्ट्स हैं वो यार नॉर्मल चीज़ हो। इसके बाद जो अक्की उनके मैनेजर है उनके कुछ स्क्रीनशॉट भी मेरे को मिले थे जिसमें उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ था स्कूबा को बोल हैक से स्प्रे नहीं हो रहा क्या। एंड इसके बाद रूटेड डिवाइस वाले भी कुछ मेरे को जो स्क्रीनशॉट्स हैं व्हाट्सएप चैट के वो मिले थे एंड उनकी जो बाकी चैट्स हैं वो आप लोग पढ़ सकते हैं अपनी स्क्रीन को पॉज करके। एंड इसके बाद एक चैट में उन्होंने लिखा हुआ था बॉट it and वो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा। एंड उन्होंने एक इस चीज़ से रिलेटेड लिखा था, ये यहाँ पे कंफर्म नहीं है। नीचे उन्होंने लिखा था मोफो in the spectate cosmic room, listen to the Scuba's call and will give some help. And ये चीज़ तो यार यही कंफर्म करती है कि उनका कोई प्लेयर है जो कि स्पेक्टेट लिस्ट में बैठता है एंड वहाँ से उनकी हेल्प करता है। एंड इसके बाद जब उनके मैनेजर से मेरी पर्सनली बात हुई थी तो उन्होंने बताया था कि उनके टू लाइनअप्स क्यों खेले थे bgis इन गेम क्वालिफायर्स में।
एंड उनका रिप्लाई आप लोग देख सकते हैं। जब मैंने उनका पीओवी मांगा था इन गेम क्वालिफायर्स का तो उन्होंने इस पर ये रिप्लाई किया था। एंड इसमें जब मैंने उनसे पूछा था कि जो रूटेड डिवाइस वाला स्क्रीनशॉट आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है इस पर वो क्या कहेंगे, तो उन्होंने इस पर क्या रिप्लाई करा वो भी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। एंड उन्होंने बताया था कि उनकी जो एवरेज है वो थर्टी एट प्लस थी एंड इसके बाद भी वो क्वालिफाई नहीं हो पाए थे। एंड उसके बाद यार जो भी प्रूफ्स थे व्हाट्सएप चैट एंड जो भी मेरे को मिला था एंड जो भी पीओवी थे वो सब मैंने आप लोगों को दिखा दिया। एंड आप लोगों का इस पर क्या ओपिनियन है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो बस गाइज अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी, आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। तब तक के लिए यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इंस्टाग्राम पे भी जरूर से फॉलो कर देना। एंड संडे को मिलते हैं गिव अवे में लाइव स्ट्रीम पे।